अब बच्चों हम लोग JEE MAIN की जो EVENING SHIFT की एग्जामिनेशन हुई 2nd SEPTEMBER को, उसके फिजिकल केमिस्ट्री के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर से है, experimental determination of order topic से है। ये एक बहुत ही ईजी क्वेश्चन है बच्चों, ऐसे क्वेश्चंस आपको एनसीईआरटी में भी देखने को मिलेंगे। अब देखें एक रिएक्शन दिया गया है two A plus B give C और एक्सपेरिमेंटल डाटा दिया गया है बच्चों। एक्सपेरिमेंट नंबर ए की कंसंट्रेशन, बी की कंसंट्रेशन है गिवन ए और बी के कंसंट्रेशन पर रेट दिया गया है और एक्स और वाई का वैल्यू यहाँ पर पूछा गया है बच्चों। तो सबसे पहले हम रेट ऑफ रिएक्शन का जो डाटा है इससे हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पता करेंगे बच्चों। तो सपोज कीजिए कि रेट लॉ इक्वेशन जो हमारा है वो rate equal to K A to the concentration to the power small A and concentration of B to the power small B, जहाँ स्मॉल ए और small B order of reaction है with respect to A and B reactant. अब देखिए बच्चों, ऑर्डर हम लोग डायरेक्टली ही पता कर सकते हैं, इसके लिए कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप थोड़ा सा फोकस करें तो देखें फर्स्ट एंड सेकंड एक्सपेरिमेंट में बी की कंसंट्रेशन यहाँ पर सेम है, तो मीन्स इस रेट पे जो रेट ऑफ रिएक्शन चेंज हुआ है ये चेंज बी के कंसंट्रेशन के कारण नहीं हुआ है, क्योंकि बी का कंसंट्रेशन सेम है, ए के कंसंट्रेशन में जो चेंज आया है उसी से रेट ऑफ रिएक्शन भी चेंज आया है। तो ए का कंसंट्रेशन बच्चों जब डबल किया गया तो रेट ऑफ रिएक्शन भी हमारा डबल हो गया। मीन्स ए का कंसंट्रेशन और रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी यहाँ ए का वैल्यू बच्चों वन आ जाएगा ये डायरेक्टली। अब आप देखिए एक्सपेरिमेंट नंबर वन और थ्री में देखिए बच्चों, ए की कंसंट्रेशन सेम है और बी का कंसंट्रेशन डबल किया गया है। मीन्स यहाँ जो रेट में चेंज है वो बी के कंसंट्रेशन में चेंज के कारण ही है बच्चों। तो बी के कंसंट्रेशन चेंज करने से रेट आपका फोर टाइम्स हो चुका है। तो बी का कंसंट्रेशन डबल हुआ बट यहाँ रेट फोर टाइम्स हुआ, मीन्स यहाँ पर बी का पावर, यहाँ बी का वैल्यू बच्चों टू होगा, तभी तो यहाँ टू टाइम्स करने से ये फोर टाइम्स हो जाएगा। मीन्स यहाँ बी का वैल्यू बच्चों टू हो गया। आप इसे समझ लें। तो अगर ए और बी का वैल्यू आ गया बच्चों, तो अब हम एक्स और वाई का वैल्यू कैसे लाएंगे। देखिए आप यहाँ देखिए, अगर हम यहाँ देखें बच्चों एक्सपेरिमेंट थ्री और फोर में देखें तो एक्सपेरिमेंट थ्री और फोर में अगर देखें बच्चों तो बी का कंसंट्रेशन सेम है, इससे कोई इफेक्ट नहीं आया है। जो चेंज है सो ए के कंसंट्रेशन में ही चेंज है, जिसके कारण रेट हमारा चेंज हुआ है। तो आप अगर ये देखें कि रेट हमारा यहाँ पर कितने टाइम्स हुआ है बच्चों, तो ये थ्री टाइम्स हो गया है। तो रेट हमारा थ्री टाइम्स हुआ है तो ए कितने टाइम्स होगा, तो क्योंकि आपने देखा था कि ए का वैल्यू वन है, रेट और ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मीन्स अगर रेट हमारा थ्री टाइम्स हो रहा है, मीन्स ए की कंसंट्रेशन भी थ्री टाइम्स, जीरो पॉइंट वन का थ्री टाइम्स कितना होगा बच्चों, वो हो जाएगा हमारा जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा। तो एक्स का वैल्यू तो आ गया है हमारा। अब एक्स का वैल्यू यहाँ भी जीरो पॉइंट थ्री है, यहाँ भी जीरो पॉइंट थ्री है, तो अब वाई का वैल्यू भी पता करते हैं बच्चों।
तो y का वैल्यू कैसे पता करेंगे बच्चों? इसके लिए आप देखिए यहाँ 0.3 है, कहीं भी 0.3 नहीं है और यहाँ तो y लाना ही है, मीन्स यहाँ अब गेस वर्क आपका नहीं चलेगा। अब आप क्या करते हैं कि a और b का वैल्यू हम लोग 1 और 2 रख करके और यहाँ से एक इक्वेशन फॉर्म करते हैं और यहाँ से एक इक्वेशन फॉर्म करते हैं और दोनों को डिवाइड कर देते हैं बच्चों। देखिए क्या आता है। अगर हम ये रेट को यहाँ रखेंगे 2.4 point four into ten power minus two equal to K, A का कंसनट्रेशन कितना है बच्चों यहाँ पे 0.1 है, इसका पावर 1 हो जाएगा, और बी का कंसनट्रेशन कितना है 0.2 है, इसका पावर 2 हो जाएगा। ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 है। और सेकंड इक्वेशन हम यहाँ से बनाएंगे बच्चों, रेट के जगह पे लिखेंगे 2.88 into ten power minus one K, A की कंसनट्रेशन कितनी है बच्चों यहाँ पर 0.3 है, पावर 1, और बी का कंसनट्रेशन यहाँ वाई है, पावर 2। अब इसे हम लोग डिवाइड कर देंगे बच्चों, 2 डिवाइडेड बाई 1। जैसे ही हम लोग डिवाइड करेंगे तो क्या पाएंगे यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पे अब लिख सकते हैं, यहाँ पे टेन पावर माइनस टू है, यहाँ पे भी अगर हम टेन पावर माइनस टू करना चाहें तो ये 28.8 हो जाएगा, यानी 28.8 डिवाइडेड बाई 2.4, के के कट जाएगा बच्चों, 0.3 बाई 0.1 यानी ये 3 ही हो जाएगा, और यहाँ आ जाएगा y बाई 0.2 का होल स्क्वायर। देखिए अगर आप इसे कैंसिल करेंगे तो ये कैंसिल होगा, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन एंड थ्री सिक्स जा एटीन आ जाएगा, और ये बच्चों आपका 4 टाइम्स में कट जाएगा, और ये स्क्वायर उधर जाकर रूट हो जाएगा यहाँ पर, तो ये 4 का रूट हो जाएगा कितना, 2 हो जाएगा, y by zero point two, means y का वैल्यू कितना आया बच्चों 0.4 आया। तो x का वैल्यू पहले ही 0.3 आ चुका था, y का वैल्यू 0.4 आया, यानी आपका आंसर कौन सा है बच्चों, इस पर सेकेंड आंसर ही आपका है। तो आपने देखा इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हमने बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं किया, लास्ट स्टेप में केवल एक कैलकुलेशन करना पड़ा, बाकी हम लोगों ने ऐसे ही भरवली कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों एटॉमिक स्ट्रक्चर से है, और ये भी एक बहुत ही बेसिक लेवल का क्वेश्चन है बच्चों। Number of orbitals with n equal to 4 and Abl equal to minus two, means कितने ऑर्बिटल्स के प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 4 होंगे और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर माइनस टू होंगे एक साथ। तो अगर बच्चों हम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर अगर हम 4 लेते हैं तो एजीमुथल क्वांटम नंबर एल जो है या तो 0 हो सकता है, या तो 1 हो सकता है, या तो 2 हो सकता है, या मैक्सिमम 3 हो सकता है, क्योंकि एजीमुथल क्वांटम नंबर एल का जो रेंज है वैल्यू का वो zero to N minus one है बच्चों, mean zero to four minus one three. और जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है बच्चों उसका रेंज क्या है, minus L to plus L.
तो जो ऑर्बिटल है जिसमें minus two magnetic quantum number लेना है बच्चों, तो ये range minus two to plus two या उससे बड़ा रेंज होना चाहिए। तो एल इक्वल टू जीरो होगा नहीं, क्योंकि minus zero to plus zero लेंगे जीरो ही आएगा, कभी माइनस टू नहीं आ पाएगा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। वन भी लेंगे तो minus one two plus one नहीं आ पाएगा, उसके बीच में माइनस टू। टू लेंगे तो बच्चों आ जाएगा, minus two to plus two में एक माइनस टू आएगा, और थ्री भी लेंगे तो minus three to plus three के बीच में एक आ जाएगा। तो अगर एल इक्वल टू टू लेते हैं बच्चों तो हमारा डी सबसेल होता है, और डी सबसेल में फाइव ऑर्बिटल्स होंगे, one two three four five. Magnetic quantum number minus two, minus one, zero, plus one और प्लस टू। तो एक ऑर्बिटल यहाँ पर बच्चों आ गया हमारा माइनस टू के साथ। और अगर एल इक्वल टू थ्री होता है तो हमारा एफ सबसेल होता है, जिसमें सेवन ऑर्बिटल्स होंगे। तो उसमें अगर बच्चों बनाएंगे हम one two three four five six and seven, one two three four five six seven. और एल इक्वल टू थ्री है तो magnetic quantum number minus three, minus two, minus one, zero, plus one, plus two and plus three. Means एक ऑर्बिटल बच्चों आपके यहाँ हो गए और एक ऑर्बिटल आपके यहाँ हो गए माइनस टू से, मीन्स टू ऑर्बिटल्स आपके आएंगे। ऑप्शन यहाँ पर बच्चों इसका आंसर अगर लिखना होगा तो फर्स्ट ऑप्शन, यानी इसका ऑप्शन फर्स्ट में जो टू लिखा हुआ है, टू ऑर्बिटल्स ही मैग्नेटिक क्वांटम नंबर माइनस टू के साथ यहाँ पर होंगे, जिनके प्रिंसिपल क्वांटम नंबर फोर होंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों सरफेस केमिस्ट्री का एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। देखिए, which statement is correct when adsorption of gas takes place on metal surface. Means metal surface पे जब गैस का एड्जॉर्प्शन होता है तो इनमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन आपके बच्चे यहाँ हैं, ये स्टेटमेंट्स हैं ए बी सी। तो पहले स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे। Del H becomes less negative with progress of adsorption. Means जैसे जैसे एड्जॉर्प्शन प्रोग्रेस करेगा तो आप जानते हैं कि जो एड्जॉर्प्शन प्रोसेस है वो एक्सोथर्मिक है। तो del H becomes less negative कहने का मतलब जब एड्जॉर्प्शन प्रोग्रेस करेगा तो less amount of heat energy release होगा, जो बिल्कुल सही है, क्योंकि जब फर्स्ट लेयर एड्जॉर्प्शन का होगा बच्चों तो जो एड्जॉर्बेट गैस है वो एड्जॉर्बेंट के बहुत ही क्लोज होगा और इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही स्ट्रांग होगा। ठीक है, हम यहाँ फिजिजॉर्प्शन मान करके चल रहे हैं क्योंकि मेटल सरफेस पे गैस का तब तक केमिजॉर्प्शन नहीं होगा जब तक कि वेरी हाई टेम्परेचर ना हो, और ऐसा कुछ लिखा नहीं है। तो बच्चों जो फर्स्ट लेयर होगा वो वेरी क्लोज होगा, इंटरमोलिकुलर फोर्स बहुत स्ट्रांग होगा वहाँ पे, इसलिए वहाँ पे comparatively large amount of heat energy release होगा। बट सेकेंड लेयर जब एड्जॉर्प्शन का बच्चों होगा तो सेकेंड लेयर में डिस्टेंस थोड़ा बढ़ चुका होगा एड्जॉर्बेट और एड्जॉर्बेट के, एड्जॉर्बेट और एंड एब्जॉर्बेंट के बीच में, इसलिए इंटरमोलिकुलर फोर्स कंपैरेटिवली वीकर हो जाएगा और less amount of heat energy release होगा, इसलिए हमारा डेल एच लेस निगेटिव होता जाएगा। ठीक है बच्चों, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा सही है। विथ बी स्टेटमेंट कहता है बच्चों, with progress of adsorption the strength of residual forces increases. ये रॉन्ग है, अभी हमने डिस्कस किया। रेसिडुअल फोर्स जो इंटरमोलिकुलर फोर्स है एडजॉर्बेट एंड एडजॉर्बेट के बीच में, वो डिक्रीज करेगा प्रोग्रेस ऑफ एडजॉर्प्शन के साथ, तो ये हमारा रॉन्ग है। Ammonia is more adsorb than nitrogen gas, ये बिल्कुल सही है बच्चों। आप जानते हैं कि वो गैसेस जिनका इंटरमोलिकुलर फोर्स कंपेरेटिवली स्ट्रॉन्गर है वो ज़्यादा अमाउंट में एड्जॉर्ब होते हैं एडजॉर्बेट पे, ठीक है बच्चों। तो अमोनिया गैस में आपका इंटरमोलिकुलर, अमोनिया गैस में बच्चों आपका इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है जो कि एक स्ट्रॉन्गर इंटरमोलिकुलर फोर्स है देन लंदन फोर्स जो कि नाइट्रोजन गैस में आपका प्रेजेंट है बच्चों। तो ये भी स्टेटमेंट सही है कि अमोनिया गैस ज़्यादा मात्रा में एड्जॉर्ब होगा नाइट्रोजन गैस के मुकाबले, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड जो आपका है बच्चों स्ट्रॉन्गर बॉन्ड है देन लंदन फोर्स, क्योंकि नाइट्रोजन में ना तो डायपोल डायपोल फोर्स लगेगा ना तो हाइड्रोजन बॉन्ड लगेगा, तो इसमें सबसे वीकेस्ट जो लंदन फोर्स या डिस्पर्सन फोर्स होता है सो लगता है, तो कम अमाउंट में एड्जॉर्ब होगा। Equilibrium concentration of adsorbate increases with increase in temperature. तो बच्चों देखिए जो फिजिजॉर्प्शन है उसमें टेम्परेचर बढ़ाने से एड्जॉर्प्शन का अमाउंट घटता है और केमिजॉर्प्शन में टेम्परेचर बढ़ाने से एड्जॉर्प्शन का अमाउंट बढ़ता है, क्योंकि हायर टेम्परेचर पे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन उसको मिल पाता है और आप जानते हैं कि rate of reaction higher temperature पे ज़्यादा होता है और केमिजॉर्प्शन तब होता है जब केमिकल रिएक्शन होता है। तो हम लोग यहाँ पर फिजिजॉर्प्शन मानकर चल रहे हैं और ऐसे भी कॉम्बिनेशन अगर देखें बच्चों तो ये तो निश्चित करेक्ट है, गारंटीड, एक साथ कहीं डी ऑप्शन आपका नहीं मिलता है, तो एक साथ सी ऑप्शन मिलता है, ये दोनों बिल्कुल सही है, या ये सही है ये सही है, अगर ये भी सही होता, अगर केमिजॉर्प्शन माना होता तो ए सी डी होता जो कहीं पे नहीं है बच्चों। तो हम यहाँ प्योरली फिजिजॉर्प्शन मान करके चल रहे हैं और हमने कहा जैसा कि मेटल सरफेस पे गैस का रिएक्शन, मेटल सरफेस पे गैस का एड्जॉर्प्शन केमिजॉर्प्शन हो सकता है but at very high temperature. जैसे हाइड्रोजन गैस का अगर होता है तो मेटल हाइड्राइड बनाता है हायर टेम्परेचर पे, क्योंकि लोअर टेम्परेचर पे मेटल के सरफेस के साथ गैस का रिएक्शन हो ये ऐसा हम लोग नहीं पाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, ए और सी यहाँ पर है, ये फर्स्ट ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखिए, ये भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। Raw mango shrinks when kept in a concentrated salt solution. बच्चों आपने देखा होगा घर में जब मैंगो का जब सीज़न होता है तो जो कच्चे आम होते हैं उन्हें कॉन्सेंट्रेटेड साल्ट में रख दिया जाता है और वो जो आप देखेंगे जो रॉ मैंगो है वो पूरा श्रिंक हो जाता है, सिकुड़ जाता है बच्चों। तो इसका क्या रीज़न है पूछा गया है, which of the following processes takes place, which of the following process takes place. Diffusion. तो बच्चों ये डिफ्यूजन मिक्सिंग ऑफ गैस होता है, ये यहाँ पर नहीं हो रहा है। डायलिसिस, ये बच्चों कोलाइडल सॉल्यूशन जो होता है उसके प्यूरिफिकेशन का मेथड होता है डायलिसिस, ये भी यहाँ नहीं हो रहा है। ऑस्मोसिस, बच्चों यहाँ ऑस्मोसिस हो रहा है, देखिए कैसे। आपने क्या किया, कंसंट्रेटेड साल्ट सॉल्यूशन लिया और इसमें एक रॉ मैंगो का यहाँ पर बच्चों आपने क्या किया, एक छोटा सा यहाँ पर टुकड़ा लिया। क्योंकि ये कॉन्सेंट्रेटेड है बच्चों, ये कॉन्सेंट्रेटेड है साल्ट सॉल्यूशन है, तो और कंसंट्रेटेड साल्ट सॉल्यूशन डाइल्यूट होना चाहेगा। और यहाँ ये जो रॉ मैंगो है बच्चों, इसका जो सरफेस है वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह ट्रीट होगा और जो सॉल्वेंट है, वाटर है, इससे बाहर की ओर फ्लो कर जाएगा। ठीक है बच्चों, क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड साल्ट सॉल्यूशन डाइल्यूट होना चाहता है। आपने ऑस्मोसिस में पढ़ा था कि ऑस्मोसिस में जो फ्लो ऑफ सॉल्वेंट है वो टेक्स प्लेस होता है from lower concentration solution to higher concentration solution. तो ये फ्रेश मैंगो का टुकड़ा है बच्चों, इसमें वाटर का इसमें अमाउंट है, ये वाटर बाहर की तरफ फ्लो कर जाएगा और ये श्रिंक हो जाएगा यहाँ बच्चों। तो ऑस्मोसिस यहाँ पर हो रहा है, यही हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों थर्मोकेमिस्ट्री का है और ये न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है बच्चों। Heat of combustion of ethanol, ethanol आपका C two H five O H है बच्चों। To form C O two and water at constant pressure, constant pressure पे है मीन्स डेल एच कंबसन दिया है बच्चों, and 27 degree Celsius is minus three hundred twenty seven kilo calorie. How much heat is evolve in kilo calorie in combustion at constant volume, means delta H दे करके बच्चों डेल्टा यू का वैल्यू पूछा गया है। तो पहले हम लोग इसका रिएक्शन लिख देते हैं। C two H five O H ethanol liquid है बच्चों, ऑक्सीजन के साथ इसका रिएक्शन होता है और रिएक्शन होकर के बच्चों हम बनाते हैं यहाँ पर C O two gas and water. Water बच्चों यहाँ पर लिक्विड बनेगा क्योंकि 27 डिग्री सेल्सियस लिया गया है और 27 डिग्री सेल्सियस पे हम वाटर का लिक्विड फेज मानकर चलते हैं। अब इस रिएक्शन को बैलेंस करते हैं बच्चों। 2 कार्बन है यहाँ 2 लगा देंगे बच्चों, हाइड्रोजन को बैलेंस करेंगे, five plus one six hydrogen है यहाँ पे 3 लगा देंगे, हाइड्रोजन भी बैलेंस हो चुका है। अब ऑक्सीजन को बैलेंस करना है बच्चों, तो ऑक्सीजन को अगर बैलेंस करें 4 प्लस थ्री सेवन ऑक्सीजन है, यहाँ 1 ऑक्सीजन है तो यहाँ 6 होना चाहिए, 3 लगा देंगे बच्चों। अगर डेल एन जी देखेंगे बच्चों, डेल एन जी तो कितना आएगा, ये तो लिक्विड है, ये तो लिक्विड है, this minus this two minus three आ जाता है बच्चों माइनस वन। अब यहाँ पे हम फार्मूला लगा देंगे del H equal to del U plus del N G R T. ठीक है बच्चों, अब यहाँ देखिए हीट ऑफ कंबसन इथेनॉल का जो यहाँ दिया गया था वो कांस्टेंट प्रेशर पे यानी डेल्टा एच का वैल्यू था, ये है minus three hundred twenty seven kilo calorie है बच्चों, ध्यान देंगे। डेल्टा यू ये वैल्यू हम लोग को लाना है, प्लस डेल्टा एन जी बच्चों माइनस वन है, आर की वैल्यू यहाँ पर 2 कैलोरी पर मोल पर केल्विन लेंगे बाई 1000 करेंगे।
बाई थाउजेंड इसलिए करेंगे बच्चों, किलो कैलोरी में पूछा गया है, अगर कैलोरी में पूछा जाएगा तो बाई थाउजेंड नहीं करेंगे, इसको भी कैलोरी में चेंज कर देंगे। फिर हमने यहाँ सब कुछ किलो कैलोरी में लिया है। और टेम्परेचर यहाँ बच्चों हो जाएगा हमारा 300 केल्विन, 27 डिग्री सेल्सियस है। तो अब यहाँ हम लोग क्या देखते हैं बच्चों, यहाँ डबल जीरो यहाँ से कैंसिल हो जाता है, ये थ्री टू जा सिक्स हो जाता है, और बाई जीरो, बाई टेन है तो ये जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा। तो डेल्टा यू आ जाएगा बच्चों minus three hundred twenty seven ये, और ये माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। इसे अगर सॉल्व करेंगे बच्चों तो ये क्या आएगा, minus three hundred twenty six point four kilo calorie आ जाएगा। मीन्स आंसर हमारा क्या होगा बच्चों, minus three hundred twenty six point four. Next question बच्चों इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से है। क्वेश्चन कहता है फॉर द सेल रिएक्शन, ये एक सेल रिएक्शन है बच्चों। पहले तो इस सेल रिएक्शन को इसको ऐसे लिखा जा सकता है copper plus plus copper plus, क्योंकि टू कॉपर प्लस है, मैं इसे दो बार लिख दे रहा हूँ ताकि एनोड और कैथोड पहचानने में ईजी हो जाए। Copper plus copper two plus. अब बच्चों देखिए zero two, plus one two zero, यहाँ पर जाते हैं डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर होता है, रिडक्शन होता है, मीन्स ये आपका कैथोड है। Plus one two plus two, increase in oxidation number यानी ऑक्सीडेशन है, यानी ये आपका एनोड है। आप यहाँ देखें कैथोड से देखें या एनोड से देखें, यहाँ पर transfer of mole of electron one ही है, plus one two zero difference one है, plus one two plus two difference one है, यानी यहाँ पर बच्चों एन की वैल्यू अगर ले तो हम वन ही होगा। अब यहाँ पर क्या पूछा गया बच्चों, find L N K equal to fill in the blanks into ten power minus one. L N K का वैल्यू निकालना है और this into ten power minus one जो होगा तो यहाँ जो वैल्यू आएगा सो भरना है बच्चों कि आपका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। तो आप देखिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लाने के लिए आपको ई नॉट सेल पहले लाना होगा, तो पहले हम ई नॉट सेल का ही पता कर लेते हैं और आर टी बाई एफ का वैल्यू दिया गया है बच्चों। तो E naught cell, E naught cell क्या होगा बच्चों, E naught cathode minus E naught anode. Cathode anode हम पहचान चुके हैं। तो कैथोड का अगर हम लोग बच्चों रिडक्शन पोटेंशियल लेंगे, standard reduction potential, तो copper plus two copper zero plus one two zero, plus one two zero यहाँ है बच्चों, यानी ये आ जाएगा हमारा zero point five two minus E naught cathode minus E naught anode. Anode का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल लेंगे, एनोड हमारा बच्चों plus one two plus two है, ये ऑक्सीडेशन है तो रिडक्शन इधर से होगा बच्चों, यानी copper plus two two plus one वाला हम लोग को ढूंढना है, plus two two plus one, ये बच्चों दिया है जीरो पॉइंट वन सिक्स, इसे माइनस करेंगे बच्चों तो ये कितना आएगा, ट्वेल्व माइनस सिक्स, यहाँ पे सिक्स ही आ जाएगा, कैरी उधर गया था one, four minus one three आ जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट यहाँ पर आता है बच्चों ई नॉट सेल। अब इक्विलिब्रियम पे क्या होगा बच्चों, इक्विलिब्रियम पे ई सेल जीरो हो जाता है, तो नर्स्ट इक्वेशन अगर हम लगा दें यहाँ पर देखिए बच्चों, तो ई सेल Equal to E naught cell minus, यहाँ पे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे होगा R T by N F L N Q. तो अगर इक्विलिब्रियम पे चलेंगे बच्चों हम, एट इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम पे ई सेल हमारा जीरो होगा, ई नॉट सेल का वैल्यू हम लोग ला चुके हैं zero point three six minus R T by F के वैल्यू बच्चों हम लोग zero point zero two five रख देंगे, zero point zero two five, N के वैल्यू हम लोग पहले ला चुके थे वन, और ये एल एन क्यू हमारा के बन जाएगा, क्योंकि इक्विलिब्रियम पे रिएक्शन कोशेंट इक्विलिब्रियम कोशेंट के इक्वल हो जाता है। इसे सॉल्व कर लेंगे बच्चों तो ये एल एन के आ जाएगा हमारा zero point three six by zero point zero two five. अब इसे सॉल्व करेंगे अगर हम लोग बच्चों तो यहाँ जीरो लगा देते हैं, डेसिमल को हम लोग ख़त्म कर देते हैं बच्चों, तो three sixty by twenty five. इसे अगर सॉल्व करते हैं बच्चों तो कितना आता है, ये आपका आ जाएगा, देखिए यहाँ पे ये आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर यहाँ पर आ जाएगा बच्चों। लेकिन क्योंकि यहाँ पे टेन पावर माइनस वन दिया गया है तो इसे हम ठीक कर देंगे, one forty four into ten power minus one लिख देंगे, यानी आपका आंसर जो फिल इन द ब्लैंक्स पे था बच्चों वो वन फोर्टी फोर ही होगा, यानी इसका आंसर होगा वन फोर्टी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, ये इंपीरिकल फार्मूला का क्वेश्चन है बच्चों। In a saturated acyclic compound, saturated है मीन्स सभी सिंगल बॉन्ड्स ही होंगे, और एसाइक्लिक है मतलब वो ओपन चेन होगा, वो साइक्लिक नहीं होगा। तो एक सेचुरेटेड एसाइक्लिक कंपाउंड है बच्चों, the mass ratio of carbon and hydrogen is four is to one and mass ratio of carbon and oxygen is three is to four. तो इससे इंपीरिकल फार्मूला आएगा बच्चों, देन हम मॉलिक्यूलर फार्मूला पे बात करेंगे। Find number of moles of O two required to react with two mole of the compound. तो पहले उस कंपाउंड का इंपीरिकल फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला आता है बच्चों। देखिए कैसे, सबसे पहले कार्बन और हाइड्रोजन का मास और रेशियो देखिए फोर इज टू वन है, ये मास का रेशियो है बच्चों, इसे हम लोगों को मोल का रेशियो लाना है, तो इसे मान सकते हैं four x gram one x gram, लेकिन एक्स रेशियो में हमारा कैंसिल हो जाएगा। तो एज्यूम कीजिए ये फोर ग्राम और वन ग्राम है, तो इसका मोल अगर पता करेंगे बच्चों तो mass by molar mass, mass by molar mass, ये मोल का रेशियो आ रहा है बच्चों, ये थ्री बार में कैंसिल हो जाएगा बच्चों, और इसे एक होल नंबर रेशियो लाने के लिए हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों में, यहाँ भी और यहाँ भी, थ्री थ्री कैंसिल होगा, ये वन इस टू थ्री आ जाएगा मोल का रेशियो बच्चों, ये मोल का रेशियो वन इस टू थ्री आ गया। सिमिलरली हम यहाँ पे सेकंड रेशियो देखेंगे कार्बन और ऑक्सीजन का। कार्बन और ऑक्सीजन का मास का रेशियो बच्चों थ्री इस टू फोर है। इसी तरह से जैसा हमने यहाँ किया था मास के रेशियो को मास ही मान करके एज्यूम करके मोल रेशियो लाएंगे, तो mass by molar mass, mass by molar mass, ये हमारा मोल का रेशियो आएगा बच्चों।
और ये कैंसिल हो जाएगा फोर बार में, ये भी फोर बार में कैंसिल हो जाएगा। दोनों में फोर मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, ये फोर फोर भी कैंसिल होकर वन इस टू वन आ जाएगा, ये मोल का रेशियो आएगा। अब देखिए उस कंपाउंड में बच्चों कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी, इस दो ये दोनों रेशियो को हम मिलाएंगे बच्चों। तो देखिए यहाँ कार्बन वन था तो हाइड्रोजन थ्री था, यहाँ भी कार्बन वन है बच्चों, ये लकी केस है, दोनों में कार्बन वन वन दिया है, अदरवाइज हम लोग को दोनों को सेम करना पड़ता। तो कार्बन अगर वन रेशियो है तो ये थ्री रेशियो है, और कार्बन वन रेशियो है तो यहाँ वन रेशियो है, मतलब दोनों को आसानी से मिक्स किया जा सकता है। हम बोल सकते हैं carbon is to hydrogen is to oxygen, carbon दोनों ही जगह वन है बच्चों, और हाइड्रोजन वहाँ से थ्री ले लेंगे और ऑक्सीजन यहाँ से वन ले लेंगे। मीन्स इंपीरिकल फार्मूला बच्चों आपका सी एच थ्री ओ है। बट मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा? तो मॉलिक्यूलर फार्मूला लाने के लिए हम लोग एन मल्टीप्लाई किया करते थे बच्चों, एक नंबर मल्टीप्लाई करते थे जो molecular weight by empirical formula weight आता था। बट क्वेश्चन में मॉलिक्यूलर वेट नहीं दिया है, बट एक हिंट दिया है कि वो कंपाउंड हमारा सेचुरेटेड और एसाइक्लिक है। तो अगर इसमें हम टू मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों तो ये क्या आता है, C two H six O two, ठीक है। अगर टू मल्टीप्लाई कर देंगे तो C two H six O two यहाँ पे फार्मूला आ जाएगा। अगर बच्चों हम इसमें सपोज करें कि हम इसमें अगर थ्री मल्टीप्लाई कर दें तो थ्री मल्टीप्लाई करने से आएगा C three H nine O three. इस तरह का कंपाउंड आपको मिलेगा ही नहीं क्योंकि इसका पूरा वैलेंसी गड़बड़ हो जाएगा। क्योंकि अगर आप अल्केन का फार्मूला देखने लगेंगे तो C N H two N plus two, तो C N H two N plus two अगर लेंगे तो मैक्सिमम एट जाएगा, एट से भी ज़्यादा आ रहा है, तो ये तो कभी होने वाला नहीं है बच्चों। यहाँ पर ये देखें C N H two N plus two O two यहाँ पर आ रहा है। तो बच्चों इस मोल रेशियो से एम्पिरिकल फार्मूला हमारा आता है C H three O, but molecular formula हम लोग को लाना है बच्चों। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला इसमें कोई होल नंबर मल्टीप्लाई करके आएगा, एन मल्टीप्लाई करके लाया करते थे। अगर एन इक्वल टू वन हम यहाँ रख दे बच्चों तो एन इक्वल टू वन रखें तो यही मॉलिक्यूलर फार्मूला आ जाता है। बट ये क्या ये स्ट्रक्चर इस गिवन कंडीशन पे सेटिस्फाई करेगा? तो ये आपका स्ट्रक्चर कभी भी सेटिस्फाई नहीं करेगा बच्चों। आप बना करके देख सकते हैं। मान लीजिए कि आप सी एच थ्री अगर बनाते हैं इस तरह से तो सी एच थ्री तो आ गया, अब एक ऑक्सीजन यहाँ बचेगा तो या डबल बॉन्ड दीजिएगा तो कार्बन का फाइव वैलेंसी होगा जो नॉट पॉसिबल होगा। अगर आप ओ एच यहाँ पे लगाएंगे तो फिर यहाँ पे आपका हाइड्रोजन का नंबर फोर हो जाएगा, मीन्स ना ये पॉसिबल है ना ये पॉसिबल है। तो आप एन इक्वल टू टू यहाँ रखेंगे तो आपका formula C two H six O two आएगा। ये फार्मूला आपका पॉसिबल, ये फार्मूला आपका पॉसिबल है बच्चों। अगर आप ऐसा बना देते हैं, देख लीजिए इस तरह का कंपाउंड, जो कि एक एसाइक्लिक और सेचुरेटेड भी है, three three six, six hydrogen, two carbon and two oxygen, तो ये सही है। लेकिन अगर यहाँ एन इक्वल टू थ्री रखेंगे बच्चों तो सी थ्री एच नाइन, इसमें थ्री मल्टीप्लाई कर देंगे तो C three H nine O three आएगा। ये फार्मूला आपको कभी भी सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो बच्चों हमने रिएक्शन लिखा है C two H six O two का ओ टू के साथ सी ओ टू और वाटर बना है। एक बैलेंस रिएक्शन लिखा है बच्चों हमने। और यहाँ पे पूछा गया था find number of moles of O two required to react with two mole of the compound. तो टू मोल कंपाउंड के लिए बच्चों फाइव मोल ओ टू गैस चाहिए, मीन्स इसका आंसर बच्चों फाइव ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों एटॉमिक स्ट्रक्चर के फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है। देखिए, a metal with work function four point four one into ten power minus nineteen joule, एक मेटल है जिसकी वर्क फंक्शन दिया गया है बच्चों, is subjected to a light having wavelength three hundred nanometre. उस पर एक लाइट इंसिडेंट कराया गया है जिसका वेवलेंथ दिया गया है। देन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी यानी के मैक्स का वैल्यू पूछा गया है बच्चों, और वो this into ten power minus twenty one joule है। प्लैंक्स कांस्टेंट का वैल्यू और स्पीड ऑफ लाइट का वैल्यू दिया है बच्चों। तो हम फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन लगाएंगे E equal to phi plus K max, यानी बच्चों यहाँ से के मैक्स का वैल्यू क्या आएगा, वो आएगा E minus phi, but E को हम लिख सकते हैं सी बाई लैम्डा और यहाँ फाई तो लिख दिया हमने। अब बच्चों यहाँ पर हम एच की वैल्यू रखेंगे यहाँ से six point six three into ten power minus thirty four, C की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों three into ten power eight by lambda हमारा थ्री हंड्रेड नैनोमीटर है, इसे हम ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करके लिखेंगे three hundred into ten power minus nine minus five की वैल्यू ऐसा यूनिट में रखेंगे बच्चों वहाँ four point four one ten power minus nineteen, और ये जूल में ही आएगा क्योंकि सब चीज़, अ, सभी चीज़ों का वैल्यू हमने ऐसा यूनिट में रखा है। ये थ्री हंड्रेड बार में कैंसिल हो गया बच्चों, ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री इंटू ये ten power two, ten power minus nine, ten power minus seven हो जाएगा, ऊपर आकर के प्लस सेवन हो जाएगा यानी टेन पावर फिफ्टीन हो जाएगा, माइनस टेन पावर थर्टी फोर यानी टेन पावर माइनस नाइनटीन हो जाएगा। यहाँ भी टेन पावर माइनस नाइनटीन है, चलिए हम इसे कॉमन कर लेते हैं। तो ये ten power minus nineteen common हो गया बच्चों, और six point six three minus four point four one ये जूल में आ रहा है। इसे सॉल्व करेंगे two point two two into ten power minus nineteen joule आएगा, बट यहाँ पे ten power minus twenty one joule दिया है, तो अगर इसे हम ten power minus twenty one joule करते हैं बच्चों तो यहाँ पे two two two, two hundred twenty two आ जाता है। यानी हमारा आंसर जो होगा बच्चों, हमारा जो आंसर होगा वो two two two, two hundred twenty two होगा। तो हमने बच्चों फिजिकल केमिस्ट्री के सेकेंड अक्टूबर के जो JEE MAIN के क्वेश्चंस थे उसे हमने डिस्कस किया। थैंक यू बच्चों।